क्या आप भी अपना वज़न घटाना चाहते हैं? बहुत लोग मेरे से ये सवाल करते हैं कि डॉक्टर साहब मेरा वज़न बहुत ज़्यादा है, वज़न कैसे घटाए, मेरा वज़न कम नहीं हो रहा है। तो दोस्तों अगर आपको अपना वज़न कम करना है तो आपको कैलोरीज काउंटिंग आना चाहिए। जब तक आप कैलोरीज काउंटिंग नहीं आता है आपको, तब तक आपके लिए मुश्किल होगा। लेकिन कैलोरीज काउंटिंग कैसे करें, तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप लोग को सिखाऊंगा कि आप कैसे अपना कैलोरीज काउंट कर सकते हैं और कैलोरी काउंटिंग जब आप करेंगे तभी आप अपना वज़न घटा सकते हैं। तो बने रहिए मेरे साथ और इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी दबा देना, क्योंकि इस चैनल में आपको इस तरह के वीडियोस मिलते रहेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अनुपम घोष है, मैं एक diabetes coach हूं और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। बहुत लोग मेरे से ये सवाल करते हैं कि मुझे अपना वज़न घटाना है, वज़न घटाना है, कैसे वज़न घटाएं। तो दोस्तों आपको अगर वज़न घटाना है तो आपको कैलोरीज काउंटिंग आना चाहिए। कैलोरीज काउंटिंग जब तक आपको नहीं आएगा तब तक आप अपना वज़न नहीं घटा सकते। लेकिन कैलोरीज काउंटिंग के अलावा भी बहुत सारे फैक्टर्स प्ले करता है, जैसे कि अगर आपकी बॉडी में इंसुलिन बहुत ज़्यादा है, आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस है, तो भी आप इतनी आसानी से वज़न नहीं घटा सकते। अगर आपको थायराइड है तो भी आपको डिफ़िकल्ट हो सकता है वज़न कम करना। अगर आपको स्ट्रेस है तो उस कंडीशन में भी आपका वज़न घटाना काफ़ी मुश्किल हो सकता है। तो जब तक आप वो सारे चीज़ ठीक नहीं करेंगे तब तक आपके लिए वज़न घटाना काफ़ी मुश्किल हो सकता है। लेकिन उसके बारे में मैं इस वीडियो में बात नहीं करूँगा। वज़न घटाने के लिए आपको एक कैलोरी डेफिसिट डाइट में रहना पड़ेगा। बाकी सारे चीज़ को भी ठीक करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन इस वीडियो में मैं ये सारे चीज़ डिस्कस नहीं करूँगा। इस वीडियो में मैं आप लोग को सिर्फ ये बताऊंगा कि कैलोरी डेफिसिट डाइट में आपको रहना है और कैलोरी डेफिसिट डाइट में आप कैसे रहेंगे तभी रह सकते हैं जब आपको कैलोरीज काउंटिंग आना चाहिए। आपको अपना मेंटेनेंस कैलोरीज पता होना चाहिए, आपको अपना बेसल मेटाबॉलिक रेट या रेस्टिंग मेटाबॉलिक रेट कितना है उसके बारे में पता होना चाहिए। जब तक आपको ये सारे चीज़ नहीं पता होगा तो आप अपना वज़न नहीं घटा सकते। तो आइए सीखते हैं कि कैलोरी काउंटिंग कैसे करते हैं। तो सबसे पहले मैं लेके चलता हूं आपको गूगल में। आप गूगल में आइए और गूगल में टाइप करिए कैलोरीज रिक्वायरमेंट कैलकुलेटर। यहाँ पे आपको एक सबसे पहले मिल जाएगा calorie calculator, calculator dot net. इसको आप क्लिक करिए। इसको जब आप क्लिक करेंगे तो फिर आपको ये सारे चीज़ दिखेगा। यहाँ पे आप अपना पैरामीटर सारे डाल दीजिए। तो मान लीजिए किसी का वज़न 44 किलोज़ है, ठीक है, मेल है, 170 हाइट है और वेट जो है 78, ठीक है, और एक्टिविटी जो है इनकी मान लीजिए moderate exercise four to five times per week करते हैं। तो कैलकुलेट करते हैं हम। तो अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो आप देख सकते हैं कि maintain weight 2384, mild weight loss 2134, weight loss 1884 and extreme weight loss 1384। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि आप यहाँ पे देखेंगे कि वेट लॉस जो है, वेट लॉस में आप देख सकते हैं 0.5 किलो पर केजी। तो वेट लॉस अगर आपको करना है तो यहाँ पे आपको 500 कैलोरीज डेफिसिट में रहना पड़ेगा। 500 कैलोरीज डेफिसिट का मतलब है कि अगर आपका मेंटेनेंस कैलोरीज 2384 है तो उससे 500 कैलोरीज आपको डेफिसिट में रहना पड़ेगा, यानी कि 1900 कैलोरीज के आसपास आपको डेली लेना है। जब आप 1900 कैलोरीज डेली लेंगे यानी कि 500 कैलोरी डेफिसिट डाइट में रहेंगे तब जाके आप आधा किलो एक हफ्ते में वज़न कम कर सकते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे कि एक्सट्रीम वेट लॉस है। एक्सट्रीम वेट लॉस में आपको 1300 या 1400 कैलोरीज लेना पड़ेगा, जहाँ पे आप एक किलो वज़न प्रति हफ्ते घटा सकते हैं। लेकिन मैं आपको कभी भी ये रिकमेंड नहीं करूँगा। ये बहुत ही एक्सट्रीम वेट लॉस डाइट है, ये सस्टेनेबल नहीं है। जितना जल्दी आप वज़न घटाएंगे उतना जल्दी आपका वज़न वापस भी आ जाएगा, तो इसलिए उस रास्ते में मत जाइए। एक तरीका और सिखाता हूँ कि कैसे आपको कैलकुलेट करना है। आप जब इस कैलकुलेटर में आएंगे तो यहाँ पे मॉडरेट एक्सरसाइज की जगह पे आप बेसल मेटाबॉलिक रेट यहाँ पे ये डालिए और बेसल मेटाबॉलिक रेट जब आप डालेंगे उसको आप कैलकुलेट करिए तो आप देख सकते हैं कि आपका बेसल मेटाबॉलिक रेट इस बंदे का 44 year age, male, 170 height, weight 78 and activity जो बेसल मेटाबॉलिक रेट है वो आप कैलकुलेट करेंगे तो 1628। तो 1628 जो है इतनी कैलोरीज तो लेना ही लेना है, इससे नीचे कभी भी मत जाइए। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि वो बहुत ज़्यादा कैलोरी डेफिसिट डाइट में चले जाते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया एक्सट्रीम कैलोरी डेफिसिट डाइट 800, 900, 1000। अगर आप उस एक्सट्रीम कैलोरी डेफिसिट डाइट में जाएंगे तो वज़न तो आपका शुरू में घट जाएगा, लेकिन आपका मेटाबॉलिज्म भी कम हो जाएगा। आपका मेटाबॉलिज्म कम हो जाएगा तो आपका हेल्थ में बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो सकता है, आपका स्किन ख़राब हो सकता है, आपकी आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स आ सकते हैं, आपके बाल झड़ सकते हैं, बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। तो इसीलिए जब भी एक कैलोरी डेफिसिट डाइट में आप रहेंगे तो कोशिश करिए कि बेसल मेटाबॉलिक रेट जितना आपका है उससे कम कैलोरी डेफिसिट ना जाए। तो इस कंडीशन में 1628 है तो 1600-1700 कैलोरीज रखिए, उससे कम कैलोरी डेफिसिट में मत जाइए, नहीं तो कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। आप इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपकी बेसल मेटाबॉलिक रेट कितना है, आपका एज कितना है, हाइट कितना है, वेट कितना है, फिजिकल एक्टिविटी क्या है, उसके हिसाब से आप अपना बेसल मेटाबॉलिक रेट कैलकुलेट कर सकते हैं। और अगर आपको अपना वज़न कम करना है तो फिर आपको कैलोरी डेफिसिट डाइट में रहना पड़ेगा और बेसल मेटाबॉलिक रेट जितना है उससे डेफिसिट में ना जाए तो आप एक हेल्दी वे में अपना वज़न घटा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपको अच्छा सीखने को मिला होगा, आपको समझ में आ गया होगा कि कैलोरी डेफिसिट डाइट में कैसे रहना है, वज़न को कैसे घटाना है एक हेल्दी वे में। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि बहुत लोग जो है वो मोटापे से जूझ रहे हैं, वो भी चाहते हैं कि अपना वज़न कम करें, लेकिन उनको समझ में ही नहीं आता है कि वज़न कैसा कम करे। बहुत सारे ऐसे डाइटिशियन के पास वो चले जाते हैं और इतनी कैलोरी डेफिसिट डाइट में वो चले जाते हैं, शुरू में वज़न तो कम कर लेते हैं लेकिन उसके बाद फिर उनको बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होने लगते हैं और धीरे-धीरे करके अपना वज़न भी वो बढ़ा लेते हैं। तो दोस्तों हमेशा वज़न एक हेल्दी वे में घटाना चाहिए और इसके साथ आपको अपना स्ट्रेस भी ठीक करना पड़ेगा, आपको अपना इंसुलिन रेजिस्टेंस ठीक करना पड़ेगा। अगर आपको थायराइड है, पीसीओडी है तो उसको भी करेक्ट करना पड़ेगा, तब जाके आप अपना वज़न घटा सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।